गुड इवनिंग साथियों, ज्ञान घर यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। और आप BPSC टीचर जो एग्ज़ाम कंडक्ट करने वाली बीपीएससी आयोग एग्ज़ाम लेती है, इसकी एग्ज़ाम जून में ही होने वाला जो एग्ज़ाम इससे पहले हुआ था जो कैंसिल हुआ। और सीनियर सेकेंडरी की बात करें, हायर सेकेंडरी की बात करें, जिसकी एग्ज़ाम जून में ही, और कुछ एग्ज़ाम जो है फेज फोर का आपका अगस्त में होने वाला है। सभी के लिए कंप्लीट पैकेज है। आप चाहे तो सेट के माध्यम से कंसेप्ट को सीख सकते हैं, देख सकते हैं। ये प्रैक्टिस सेट है और कंप्लीट बूस्टर क्लास भी हम लेकर के आएंगे एप्लीकेशन के माध्यम पे, और बहुत जल्द बहुत जल्द आपको एप्लीकेशन देखने को मिलेगा। प्ले स्टोर से इंस्टॉल हो जाएंगे। ज्ञान घर का एप्लीकेशन बहुत जल्द आप तक पहुंच रहा है, इसलिए आपका सहयोग, आपका साथ बहुत ज़रूरी है। आप साथ देंगे तो साथ देने से क्या होता है, एक पोटेंशियल मिलता है। जब आपका रिजल्ट देखें, हर कोई टीचर जो है, आप भी शिक्षक बनने जा रहे हैं और आप भी अपने विद्यार्थी से रिस्पेक्ट रखेंगे। क्या रखेंगे कि मेरा पढ़ाया हुआ बच्चा कामयाब हो जाए, सिलेक्ट हो जाए। जिस एग्ज़ाम के लिए अगर आप टेंथ तक की पढ़ाते हैं तो आप बोर्ड में कल्पना करेंगे कि बोर्ड में अच्छे मार्क्स आ जाएं। इलेवन ट्वेल्थ सिर्फ कंप्लीट बोर्ड के लिए पढ़ा रहे हैं तो आप फिर कल्पना करेंगे कि बोर्ड में हमारा अच्छा मार्क्स आ जाए। अगर आप कॉम्पिटिटिव बेस्ड पढ़ा रहे हैं, चाहे वो नीट की बात करें या जेईई मेंस की बात करें, तो आपकी उम्मीद होती है कि हमारे बच्चे का सिलेक्शन जो है नीट में हो जाए, आईआईटी में हो जाए, ठीक है ना। ठीक उसी प्रकार मैं भी चाहता हूं कि मैं जो पढ़ा रहा हूं और हमारे साथी जो देख रहे हैं उनका भी सिलेक्शन बीपीएससी टीचर्स में हो जाए। हर किसी का एक कल्पना होती है। एक इकलौता शिक्षक ही होता है जो अपने से ऊपर अपने विद्यार्थी को देखना चाहता है। बहुत बड़ी बात मैं बोल गया, क्या बोला? एकलौता एक शिक्षक ही होता है जो अपने से ऊपर अपने विद्यार्थी को देखना चाहता है, ठीक। और जो लाइन आप चूज़ किए हैं, जो पसंद किए हैं, एक शिक्षक बनना, ये समझिए कि बहुत बड़ा और बहुत ही अच्छा काम है, शिक्षण पठन पाठन का काम, ठीक है। तो समय आपका बहुत ही बहुमूल्य है, समय को हम वेस्ट ना करें। आइए हम लोग सेट प्रैक्टिस पे आते हैं। सेट प्रैक्टिस अच्छा अच्छा क्वेश्चंस है और बहुत ही आज तो जिन साथियों को इलेवन ट्वेल्थ के लिए जो केमिस्ट्री को जो है प्रीफर किए हैं, फिजिक्स के यानी इलेवन ट्वेल्थ के लिए जो तैयारी कर रहे हैं उनके लिए भी है, नाइन्थ टेंथ के लिए यानी एक ऐसा सेट डिजाइन किया जाता है जिसका वन टू फाइव से भी तुलना किया जा सकता है, यानी वन टू फाइव में भी क्वेश्चन का जो स्टैंडर्ड है पूछा जा चुका है। सिक्स टू एट की बात करें तो सिक्स टू एट में भी क्वेश्चन आएंगे, नाइन टेंथ की बात करें तो नाइन टेंथ में भी प्रश्न आएंगे। रही बात इलेवन ट्वेल्थ की, तो इलेवन ट्वेल्थ बताइए ऐसा डिजाइन, ऐसा क्वेश्चन का सेट प्रैक्टिस वही कर सकता है जिसके पास एक क्रीम, एक निचोड़ अनुभव हो, ठीक है। यानी वन टू फाइव के लिए आप हैं उनके लिए भी कारगर है, सिक्स टू एट के लिए आप हैं उनके लिए भी कारगर है, और नाइन टेंथ के लिए भी है उनके लिए भी कारगर है, और जो इलेवन ट्वेल्थ के लिए है उनके लिए भी कारगर है। यानी ओवरऑल ऐसा सेट जो सभी के लिए कारगर है।
आप जिस के लिए भी तैयारी कर रहे हैं, प्राइमरी के लिए, मिडिल के लिए, सीनियर सेकेंडरी के लिए, हायर सेकेंडरी के लिए, सभी के लिए आपका जो है बेनिफिशियल है, यूजफुल है। आप चाहे तो जितना बार चाहे देख सकते हैं, क्योंकि आपके पास टेक्नोलॉजी है और वैसा टेक्नोलॉजी है, आप चाहें तो मुझे मिनटों में फास्ट कर सकते हैं और मिनटों में स्लो कर सकते हैं। हर तरह का मेथड आपके पास है। टेक्नोलॉजी के मामले में, टेक्निकल के मामले में आप बहुत आगे हैं हमसे, ठीक है। आइए प्रश्न क्या है, in a reaction what is the driving force. Reaction में ड्राइविंग फोर्स का क्या मतलब होता है? तो ड्राइविंग फोर्स का मतलब ही होता है ड्राइव करने वाला, ड्राइव का मतलब होता है एनर्जी देने वाला, ठीक है, एनर्जी देने वाला। तो अब जब एनर्जी देने वाला बात क्लियर हो ही गया तो इसका तो आंसर निकल ही गया। देखिए लैंग्वेज क्वेश्चन कंसेप्ट जो होता है ना, बहुत ही सह, क्या कहते हैं, सहजता और सरलता से देखने की चीज़ होती है। आप पहली बार सुनेंगे उलझन में पड़ जाएंगे कि आखिर ड्राइविंग फोर्स क्या होता है। तो हमेशा ड्राइवर का क्या काम होता है, एफर्ट लगाना, एनर्जी आगे की ओर देना। तो बस वही, वही चीज़ है यहाँ पे। ड्राइविंग का मतलब ही होता है एनर्जी गिवन, यानी क्या कहते हैं, और ड्राइवर वही बनेगा जिसका अपना टाइम फ्री होगा। मतलब देखिए ड्राइव करना है, बाइक चलाना है, कहीं भी जाएंगे तो आप कहीं भी जा रहे हैं तो आप टाइम आप निकाल करके निकल रहे हैं तो वो टाइम आपका फ्री टाइम कहलाएगा। तो driving force is a type of free energy. क्या है? फ्री एनर्जी। तो आपका आंसर हो जाएगा C number is the correct answer, ठीक है। चलिए, what is the heat of reaction for ethyl acetate hydrolysis. Heat of reaction क्या होता है इथाइल एसीटेट में? ये एब्सोल्यूट जीरो के करीब हो जाता है। क्या होता है? एब्सोल्यूट जीरो के करीब हो जाता है। तो एब्सोल्यूट जीरो कहने का मतलब क्या होता है? एक होता है एब्सोल्यूट टेम्परेचर। तो जैसे ही एब्सोल्यूट टेम्परेचर बोले तो आप माइंड रखिएगा, एब्सोल्यूट टेम्परेचर उसको कहते हैं जहां पे टेम्परेचर मिनिमम हो, यानी एट जीरो केल्विन, यानी टेम्परेचर कहाँ हो, जीरो केल्विन हो, उसी को हम लोग कहते हैं एब्सोल्यूट। क्या कहते हैं? एब्सोल्यूट। आई बात समझ में? चलिए, एक क्वेश्चन आपका केमिकल काइनेटिक्स क्लास ट्वेल्थ के अंदर है, क्वेश्चंस केमिस्ट्री का, इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री केमिकल काइनेटिक्स का है और बहुत ही दमदार अच्छा क्वेश्चन है। क्या क्वेश्चन कह रहा है? इन ट्वेंटी मिनट्स फास्ट, यानी in twenty minutes a first order reaction is fifty percent, ठीक है, कंप्लीट कर रहा है, यानी पहला जो है फर्स्ट ऑर्डर रिएक्शन है ट्वेंटी मिनट्स में फिफ्टी परसेंट कंप्लीट कर रहा है। इसका मतलब कोई चीज़ होगा उसका फिफ्टी परसेंट मतलब आधा हो रहा है। मान लीजिए यहाँ से शुरू किए आप, यहाँ से शुरू करिएगा, ये हमारा हंड्रेड है, इस हंड्रेड का फिफ्टी परसेंट कंप्लीट हो रहा है, फिफ्टी पार्ट कंप्लीट हो रहा है, फिफ्टी परसेंट, जो समय लग रहा है हमारा कितना, तो बताइए यहाँ से यहाँ कंप्लीट किए तो इसका हाफ कंप्लीट हो रहा है, तो आप कह सकते हैं टी हाफ यानी फिफ्टी परसेंट हमारा कंप्लीट हो रहा है कितना मिनट में, बीस मिनट में। यहां से यहां तक हमारा बीस मिनट में कंप्लीट हो रहा है। आगे क्या करा, the amount of time it to complete 87.5 परसेंट, यानी आपसे टाइम पूछ रहा है कब का, जब कंप्लीट काम हमारा 87.5 परसेंट हो जाए। तो 87.5 परसेंट का मतलब देखो यहाँ से यहाँ तक हमारा सिर्फ बचा कितना 50, इस 50 का आप 50 परसेंट करिएगा तो कितना हो जाएगा, यहाँ तक 75 हो जाएगा। बचा हमारा यहाँ कितना 25। मेरी बात समझ रहे हैं आप? एक लकीर है यहाँ से लेके यहाँ तक, ये हमारा कंप्लीट 100 है, इसका आधा किए तो हमारा ये 50 हो गया। अब बचा हमारा इधर से 50 ही है ना, 50 का आधा करेंगे तो ये हमारा कितना हो जाएगा 75। अब हमारा पास बचा, ये जो हमारा बचा कितना पार्ट बचा 25, 25 का आधा करेंगे तो कितना हो जाएगा 12.5 होता है, 12 पॉइंट, तो 75 में 25 जोड़िए तो कितना हो जाएगा, यानी यहाँ पे आपका 87.5 आ रहा है। क्या आ रहा 87.5 आ रहा। क्या मतलब समझे, यहाँ से यहाँ तक टी हाफ का वैल्यू आपका दे रखा है, ठीक। यहाँ से कितना टी हाफ हुआ, एक टी हाफ यहाँ और एक टी हाफ यहाँ, तो इधर हमारा दो गो टी हाफ लग गया, इधर हमारा दो टी हाफ लग गया। तो हम लोग जो है फार्मूला कैसे लगा लेंगे, कैसे लगाएंगे, देखिए यहाँ से यानी यानी से 87.5 तक पहुंचने के लिए हमारा जो टाइम लगा टी बराबर टू टी हाफ लगा। क्या लगा, टू टी हाफ लगा, ठीक है। यानी हमारा 50 से 87.5 तक का, तो ये निकालिए टाइम कितना लगेगा, टू इंटू टी हाफ का वैल्यू कितना है 20, तो कितना हो जाएगा बताइए, बोलिए, बीस दुना चालीस, ठीक है, यहाँ चालीस मिनट्स। अब उसके बाद यहाँ पे देखिए टोटल टाइम हमारा कितना लग गया, टोटल टाइम की अगर बात करिएगा तो एक टी हाफ यहाँ और दो टी हाफ यहाँ, तो टोटल टाइम अगर करिएगा तो थ्री इंटू टी हाफ, ठीक है, तो तीन इंटू टी, एक टी हाफ का वैल्यू कितना है ट्वेंटी, तो हमारा कितना हो जाएगा बताइए, बीस टी आई साठ, यानी साठ मिनट लगा। कितना मिनट लगा, साठ मिनट। ऑप्शन है क्या, चलिए ऑप्शन है आपका B number is the correct answer, ठीक है। आई बात समझ में? तो इस तरह से क्वेश्चंस बनाइएगा, सोचिएगा तो बन जाएगा। अगला प्रश्न आइए, चाहे तो आप इसको स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा, है ना, कंसेप्ट को समझते हुए चलिएगा, रटिएगा नहीं, ठीक। स्क्रीनशॉट ले लिए होंगे आप। आइए अगला प्रश्न में आते हैं हम लोग। In a reaction what is the driving force, इसका तो वही क्वेश्चन है, रिपीट कर गया है, तो इस कमेंट करके आंसर कर दीजिए इसको, ताकि मुझे तो पता चले कि आप कंप्लीट क्वेश्चन देख रहे हैं कि नहीं देख रहे हैं। चलिए क्वेश्चन नंबर पाँच देखिए, सॉरी गाली उली तो नहीं दे रहे हैं, कलमगिर, अब मैं पढ़ा ही रहा हूँ, ईमानदारी पूर्वक पढ़ा रहा हूँ, टाइम आपका बर्बाद नहीं कर रहा हूँ, है ना। गाली प्लीज़ गाली मत दीजिएगा, कुछ भूल चूक अगर हो जाए तो माफ़ कीजिएगा, क्षमा चाहते हैं, लेकिन गाली नहीं दीजिएगा, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन है question number five, what effect does temperature have on the half life of first order reaction. क्या कह रहा है, टेम्परेचर जो होता है ना टी हाफ में, देखिए टी हाफ का फॉर्मूला होता है Zero point six nine three by K. अब टी हाफ, ये तो एक कांस्टेंट नंबर है, टी हाफ और इसके बीच जो रिलेशन हमारा रेट कांस्टेंट के बीच इनवर्सली प्रोपोर्शनल है। तो अब बताइए मुझे, जब टाइम बढ़ेगा तो ये हमारा घटेगा कि नहीं घटेगा? रेट कांस्टेंट घटेगा, तो बस वही रिलेशन लगा देना हमारा, ये डिक्रीज कर जाएगा। क्या करेगा? ये घट जाएगा। टाइम बढ़ेगा, रेट कांस्टेंट घटेगा। अगला प्रश्न छह नंबर क्या करा है? Only a simple homogeneous reaction requires which of the following method, यानी सिंपल होमोजेनियस रिएक्शन में क्या मेथड रिक्वायर्ड है? तो बस याद रखिए, इसमें क्या याद रखिएगा, इंटीग्रेशन, यानी एक ही जैसा हमारा सब्सटेंसेस है, होमो मतलब सेम सब्सटेंस, तो उसमें जो सेपरेशन का मेथड जो अपनाया जाता है उस मेथड को हम लोग कहते हैं इंटीग्रेटेड मेथड। क्या कहते हैं? इंटीग्रेशन मेथड। तो हमारा A number is the correct answer. अगला है सात number question, the reaction rate constant can be defined as the rate of reaction when each reactant concentration is, यानी हमारा रेट कांस्टेंट जो हम डिफाइन उसी को करेंगे जब हमारा सभी रिएक्टेंट का कंसंट्रेशन यूनिटी वन हो जाए, ठीक है, यूनिटी वन हो जाए। आइए, the study reaction kinetics is called, the study reaction यानी रिएक्शन काइनेटिक्स में क्या क्या स्टडी किया जाता है, तो रेट ऑफ रिएक्शन स्टडी किया जाता है, कि मैकेनिज्म ऑफ रिएक्शन स्टडी किया जाता है, factor which affect the rate of reaction ये भी किया जाता है। इसका मतलब ऑल ऑफ द एबव हो जाएगा हमारा डी नंबर। यानी जब भी केमिकल काइनेटिक्स होता है तो हमारे केमिकल काइनेटिक्स में अध्ययन किए जाते हैं रेट ऑफ रिएक्शन का अध्ययन किया जाता है, मैकेनिज्म ऑफ रिएक्शन का। मैकेनिज्म ऑफ रिएक्शन से ही first order, second order, third order reaction आता है, zero order, first order, second order, third order. और factors which affect rate of reaction, यानी कौन कौन फैक्टर है जो रेट ऑफ रिएक्शन इफेक्ट डालता है, तो ये हमारा टेम्परेचर है, कंसंट्रेशन है। कंसंट्रेशन ज़्यादा होगा तो हमारा फॉरवर्ड रिएक्शन होगा, कम होगा तो हमारा बैकवर्ड होगा। तो ये सारी कंडीशन है, ठीक है। तो ये बस आपको एग्जाम जो है थ्योरी पूछती है, न्यूमेरिकल्स कम पूछती है, थ्योरी ज़्यादा पूछती है। तो थ्योरी पे कमांड होना हमारा बहुत ज़रूरी है और थ्योरी क्वेश्चंस के ही माध्यम से आपको हम सेट कराएंगे और समझाएंगे। बस शर्त है कि कंसंट्रेशन बना करके आपको देखना होगा, ध्यानपूर्वक देखना होगा, समझना होगा। नहीं देखिएगा आप अगर वीडियो चला करके, और देखिए एक होता है प्राय अब कान में लगा करके कोई बंदा वॉशरूम में जा करके सुन रहा है तो भला नहीं होगा। ये फायदा बहुत लोग ऐसा करते हैं, स्पीड बढ़ा करके चले गए वॉशरूम में। तो बस एक शेड्यूल बनाइए, एक रूटीन बनाइए और एकदम स्टडी को प्रॉपर वे में जो है ना एक डिसिप्लिन मेंटेन करके इसी चीज़ों को देखिए। अब सो रहे हैं, हेडफोन लगा लिए, तो इससे क्या हो जाएगा, है ना। तो एक रूटीन में आइए, मेंटेन में करिए, सारा चीज़ हो जाएगा, ठीक है। चलिए, और आपको मैं यानी ये सारी चीज़ें मैं बताता हूँ तो मुझे खुद शर्म आती है, क्योंकि आप उस स्टैंडर्ड में नहीं हैं जो ये सब बातें सुन सके, क्योंकि आप खुद ऑलरेडी एक शिक्षक बनने वाले हैं और उस पड़ाव में हैं जहाँ मैच्योरिटी पीक पर है।
एक पीक लेवल है, यानी मैं नाइन्थ टेंथ इलेवन ट्वेल्थ के बच्चे को नहीं पढ़ा रहा हूँ, एक उनको पढ़ा रहा हूँ जो एक शिक्षक बनने वाले हैं और एक मैच्योर प्राणी है। बहुत सारे आप में से होंगे जो विवाहित होंगे और बहुत सारे ऐसे होंगे जो विवाह होने वाला होगा, ठीक है ना, कई ऐसे होंगे जिनके बाल बच्चे होंगे, ठीक है, तो वो एक सीनियरिटीज़ है, तो इसका भी तो ख्याल हमको रखना पड़ेगा। क्योंकि मैं बहुत गर्वान्वित हूँ और बहुत प्राउड फील कर रहा हूँ कि आप जैसे है ना मित्रों को, दोस्तों को पढ़ाने को मौका मिल रहा है। चलिए मेरे मित्रों, ठीक है, चलिए आइए क्वेश्चन आइए। The reaction rate constant can be defined as the rate of reaction when each reactant's concentration is. ये भी क्वेश्चन आपको मैंने करा दिया इससे पहले, इसको भी कमेंट करके बताइएगा आंसर। आज क्या है, मतलब भगवा गया क्या टाइप करने वाला, सब जो है क्वेश्चन रिपीट हो रहा है। नहीं भगवाया नहीं है, ये आपको चेक किया जाता है कभी कभी कि आप पूरे क्वेश्चन को देखते हैं कि नहीं देखते हैं, तो इसको कमेंट करके बताइएगा। In a dry cell which of the following is a is the electrolyte, यानी ड्राई सेल में कौन इलेक्ट्रोलाइट्स है, तो याद रखिए ड्राई सेल में इलेक्ट्रोलाइट जो है हमारा अमोनियम क्लोराइड होता है और एक और होता है जिसका नाम है जिंक क्लोराइड, ठीक है ना। ये सब अमोनियम है जो हमारा ड्राई सेल के लिए। ड्राई सेल जानते ही है, जिसमें वेटेड नहीं होगा उसमें एसिड वगैरह नहीं डलाएगा, ठीक है। सेल भी हमारे दो तरह के होते हैं, एक प्राइमरी सेल होता है, एक सेकेंडरी सेल होता है, जिसको हम लोग रिचार्ज यानी चार्ज नहीं कर सकते हैं, यानी एक बार यूज हो गया उसको हम फेंक देंगे तो हमारा प्राइमरी सेल कहलाएगा। जो हमारा रिस्टोर रिचार्जेबल होता है उसको हम लोग सेकेंडरी सेल कहते हैं। क्या कहते हैं? और सेकेंडरी सेल में जो होता है लेड स्टोरेज बैटरी होता है। क्या होता है? लेड फिल किया जाता है जिसको हम लोग रिचार्ज करते हैं और वो हमारा सेकेंडरी सेल कहलाता है, ठीक है। आए बात समझ में? यानी चार्जेबल जो होगा वो हमारा सेकेंडरी सेल, नॉन चार्जेबल जो होगा हमारा प्राइमरी सेल कहलाएगा, और इसी को हम लोग वोल्टिक सेल कहते हैं। इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री का एक पोर्शन है जो पढ़ना होता है। Which of the following statements about a lead storage cell is, मैंने अभी आपको बताया लेड स्टोरेज बैटरी जो होगा हमारा सेकेंडरी सेल कहलाएगा जो चार्जेबल होगा, और पहली ऐसा हमारा दिख गया it is a primary cell, तो आंसर हमारा गलत यही हो जाएगा, ठीक है। चलिए, at cathode is made up of lead oxide. Cathode जहाँ पे ऑक्सीडेशन होगा वहाँ पे हमारा एनोड कहलाएगा, जहाँ पे रिडक्शन होगा हमारा वो कैथोड कहलाएगा। ये सारी पोर्शन हमारे समझ में, बस लिख लीजिएगा पॉइंट। जहाँ पे ऑक्सीडेशन होगा वो हमारा एनोड कहलाएगा, जहाँ रिडक्शन होगा वो हमारा कैथोड कहलाएगा, ठीक है। आइए अगला प्रश्न में आते हैं हम लोग। Which of the following does not belong in the category of electrochemical cells? कौन है जो इलेक्ट्रोकेमिकल सेल से बिलोंग नहीं करता है? तो याद रखिए इलेक्ट्रोलाइटिक सेल है, फ्यूल सेल है, वोल्टिक सेल है, फोटोवोल्टिक सेल नहीं है। ये फोटोलाइटिक सेल अलग चीज है, ठीक है।
A cathode and an anode are the most common components of an electrochemical cell. Which of the following claims about the cathode is correct? यानी कैथोड में क्या करेक्ट होता है? हमारा जो है इलेक्ट्रॉन मूव्स करेगा इनटू द कैथोड्स, ठीक है। कैथोड्स हमारा जो है होगा टर्मिनल पे, मैंने अभी बताया जहाँ पे रिडक्शन हो रहा, ठीक है, और जहाँ पे ऑक्सीडेशन हो रहा है, तो हमारा जो इलेक्ट्रॉन मूव करेगा किधर से करेगा, पॉजिटिव से नेगेटिव की तरफ। तो याद रखिएगा जहाँ पे हमारा कैथोड है, कैथोड वाला पोर्शन को हम लोग कहते हैं नेगेटिव, ठीक है, और एनोड वाला पोर्शन को हम लोग क्या कहते हैं, बोलिए, पॉजिटिव। जब लॉस करता है, क्या करता है एनोड हमारा, जब इलेक्ट्रॉन वहाँ लॉस करता है तभी पॉजिटिव बनता है, तो लॉस करेगा तो इधर जाएगा इलेक्ट्रॉन, क्वेश्चन को समझिएगा। और ये टर्मिनल हमारा मान ले एनोड है और ये टर्मिनल हमारा कैथोड है, तो इसका मतलब इलेक्ट्रॉन हमारा ये गेन कर रहा है, तो यहाँ से इलेक्ट्रॉन जब आएगा तभी जाकर के क्या होगा कि कैथोडवा में समाएगा। जो लेता है वो नेगेटिव और जो <coughs> देता है पॉजिटिव, तो भाग रहा है इलेक्ट्रॉन एनोड के तरफ से और समाहित किसमें हो रहा है, बोलिए, कैथोड में। तो बहुत लोग ये कंफ्यूज हो जाएंगे कि नेगेटिव की तरफ नेगेटिव कैसे जा रहा है। नेगेटिव तो तभी हुआ है जो उसने इलेक्ट्रॉन्स को लिया है, तो हमारा क्या हो जाएगा, electrons move into the cathode. ये आंसर रख, रखिएगा माइंड में। कंसेप्ट को समझने का प्रयास करिए, रटिए बिल्कुल नहीं, है ना। साइंस एक ऐसा सब्जेक्ट है क्योंकि हमेशा बात याद रखिएगा, साइंस और इतिहास बड़े बेवफा, रात पढ़ा सुबह सफा, रटिएगा फंसिएगा। क्या बात मैंने बोला, साइंस और इतिहास बड़े बेवफा, रात पढ़ा सुबह सफा। रटना है मतलब फंसना है, रट करके साइंस का क्वेश्चंस नहीं बना पाइएगा, इतिहास रट लीजिए भूल जाइएगा, उसका एक कोडिंग बना करके रखिएगा तो याद रहेगा किसके बाद कौन आया, किसके बाद कौन आया, किसके कार्यकाल में यानी किसके समय में क्या हुआ, क्या लागू हुआ, ये सब मायने में रखिएगा। चलिए, sulphur exist in two polymorphic form, sorry चौदह नंबर क्वेश्चन छूट गया क्या। हाँ, what is an example of camphor in N two gas. तो यानी कैम्फर जो होता है एक सॉलिड होता है और सॉलिड से क्या कन्वर्ट हो जाता है, गैसियस में। तो याद रखिएगा solid in gas solution, solid in gas solution, gas solution में क्या होता है, सॉलिड्स होता है कैम्फर। कहने का मतलब ये रूम में पूरा गैस है, ठीक है, आई बात समझ में। यहाँ पे अभी कैम्फर रखिएगा तो कैम्फर सॉलिड फॉर्म में देखिएगा। तो ये हमारा जो मीडियम हो गया गैसियस मीडियम हो गया, उस गैसियस मीडियम में जो कैम्फर होगा हमारा काफूर, जिसको कहते हैं कारपूर, कपूर, कर्पूरी ठाकुर, जो आपको कहना है, डज नॉट मैटर प्रोनाउंसिएशन, यानी camphor as a gaseous medium में सॉलिड फॉर्म में होता है, वही आंसर हमारा हो जाएगा। Sulphur exist in two polymorphic form, यानी सल्फर दो पॉलीमॉर्फिक फॉर्म में एग्जिस्ट करता है, एक का नाम है रोम्बिक और एक का नाम है मोनोक्लिनिक। रोम्बिक जो है मोस्ट स्टेबल है, क्या है, मोस्ट स्टेबल है ये।
ठीक है, और ये ऑक्टाहेड्रल से शेप का होता है, यानी सल्फर जो है एलोट्रॉप्स है, यानी रोम्बिक एलोट्रॉप्स है सल्फर का, रोम्बिक शेप और मोनोक्लिनिक शेप। रोम्बिक और मोनोक्लिनिक में क्या अंतर है? रोम्बिक जो होता है मोस्ट स्टेबल होता है और ये ऑक्टाहेड्रल होता है। यही बात हम कर ले मोनोक्लिनिक की, तो मोनोक्लिनिक जो होता है हमारा क्या होता है, इसके रेस्पेक्ट में, रोम्बिक के रेस्पेक्ट में लेस स्टेबल होता है और ये नीडल शेप का होता है। क्या होता है? नीडल शेप का होता है। और ये दोनों एलोट्रॉप्स है किसका? सल्फर का। What is the total number of Bravais lattice in the crystal structure? Bravais lattice जो होता है क्रिस्टल में वो हमारा चौदह होता है। कितने होते हैं? फोर्टीन। आइए अगला प्रश्न में आते हैं। Which solid structure has a definite and sharp melting point, यानी किस सॉलिड स्ट्रक्चर का definite and sharp melting point होता था, जिसका कंप्लीट स्ट्रक्चर्स होगा उसी का मेल्टिंग पॉइंट होगा, होगा। तो ये हमारा हो जाएगा क्रिस्टलाइन सॉलिड। क्या कहलाएगा? क्रिस्टलाइन सॉलिड। एमॉर्फस क्या होता है? एमॉर्फस उसको बोलते हैं जो निराकार होता है, जिसका कोई शेप नहीं होता है, shapeless, that is called amorphous. ठीक है, अगला प्रश्न है dash is a crystalline basic repetitive structure unit, यानी crystalline basic repetitive structure unit को हम लोग क्या कहते हैं? यूनिट सेल कहते हैं। क्या कहते हैं? यूनिट सेल कहते हैं। ये सॉलिड स्टेट का मतलब आज का जो क्वेश्चंस है बहुत दमदार, बहुत ही कंसेप्चुअली है। नाइन्थ को भी कवर है, टेंथ को भी कवर है, इलेवेंथ को भी कवर है, ट्वेल्थ को भी कवर है, और कुछ थ्योरी जो आपका सिक्स टू एट वाला में कवर कर लिया जाएगा। ठीक है, किया गया है, कर लिया नहीं जाएगा, किया गया है। बहुत ही अच्छा है। अगर आप अच्छे शिक्षक के रूप में उभरना चाहते हैं तो वाहिद चैनल ज्ञान घर है जो कंसेप्ट बेस्ड पढ़ाने पर विश्वास करता है और सेट से ही क्वेश्चन को टकराने का भी विश्वास, विश्वास रखता है। और सोचिए अगर प्रॉपर वे में कंसेप्चुअली क्लास अगर हम आपको लिए तो बहुत लेवल बहुत इंक्रीज कर जाएगा आपका, ठीक है ना, जिसकी कल्पना भी आप नहीं कर पाएंगे। The angle of magnetic tip dip at magnetic equator, magnetic equator पे हमारा ये हमारा इक्वेटर लाइन्स है। तो ये नहीं, अब देखिए यहाँ पे सब एक दूसरे के क्या है, समानांतर है, पैरेलल है। तो पैरेलल में जो एंगल होगा वो हमारा क्या होगा, जीरो डिग्री होगा। उलझन पड़ना ही नहीं है। पैरेलल में एंगल हमारा क्या होता है, जीरो डिग्री होता है, तो उत्तर हमारा हो जाएगा zero degree angle of dip. ठीक है, चलिए। A charge moving with uniform velocity produces, जब यूनिफॉर्म वेलोसिटी से हम किसी चार्ज को मूव कराएंगे तो हमारा इलेक्ट्रिक फील्ड भी प्रोड्यूस करेगा और मैग्नेटिक फील्ड भी प्रोड्यूस करेगा। ऑप्शन है क्या? नहीं, ऑप्शन हमारा तो यानी डी को हम कर देते हैं ऑल ऑफ दीज। क्या कर दें? ऑल ऑफ दीज. ठीक है, नन ऑफ दीज लिखा गया, ऑल ऑफ दीज कर दीजिए और आपका D number is the correct answer. हमेशा याद रखिएगा, चार्ज जब भी मूव करेगा तो इलेक्ट्रिक फील्ड भी डेवलप करेगा और मैग्नेटिक फील्ड भी डेवलप करेगा। इसी को हम लोग कहते हैं, क्या कहते हैं, बोले चार्ज मूविंग यूनिफॉर्म वेलोसिटी। अगर आपसे पूछ दिया जाए, क्या पूछा जाए कि चार्ज और मास में क्या डिफरेंसेस है, तो हमेशा याद रखिएगा जो चार्ज होता है वो वेलोसिटी जो है क्या करते हैं, वेलोसिटी पे कोई यानी वेलोसिटी बढ़ाइए या घटाइए चार्ज पे कोई फर्क नहीं पड़ेगा, बट मास जो है, मास पे जब वेलोसिटी बढ़ेगा तो उसमें चेंजिंग आ जाएगा, स्पीडिंग आ जाएगा। आ, कहने का मतलब हो गया मास जो है वेलोसिटी डिपेंडेंसी प्रॉपर्टीज है और चार्ज नॉन डिपेंडेंसी प्रॉपर्टीज है किस पे, वेलोसिटी पे। यानी मास और चार्ज दोनों एक ही भाई है, लेकिन एक अंतर है कि मास डिपेंड कर जाता है वेलोसिटी पे, जबकि चार्ज वेलोसिटी पे डिपेंड नहीं करता। ये भी एक पॉइंट याद रखिएगा। चलिए, the direction of propagation of electromagnetic waves, यानी इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव के डायरेक्शन ऑफ प्रोपागेशन क्या होता है, तो यानी इलेक्ट्रिक फील्ड जो होता है वो परपेंडिकुलर होता है किसका, मैग्नेटिक फील्ड का, ये याद रखिएगा। और जब क्या कहते हैं इसको, वेक्टर क्वांटिटी, दोनों एक दूसरे का वेक्टर क्वांटिटी है, यानी वेक्टर क्वांटिटी है, और वेक्टर क्वांटिटी को हम लोग रिप्रेजेंट हम लोग क्रॉस से करते हैं। क्या करते हैं, जहां भी क्रॉस लगा हुआ रहे इसका मतलब है वेक्टर क्वांटिटी, और डॉट लगा रहे उसका मतलब होता है स्केलर क्वांटिटी। अब आपको माइंड में चमक रहा होगा, क्या चमक रहा होगा कि मैंने क्या बोल गया कि वेक्टर क्वांटिटी कहते किसको है और स्केलर क्वांटिटी कहते किसको है। तो याद रखिए, नहीं कोई बला नहीं है, जिसको आप सदिश कहते हैं वही हमारा वेक्टर है, और जिसको आप अदिश कहते हैं वही हमारा स्केलर है। इसका यह मतलब हुआ कि वैसा फिजिकल क्वांटिटी या ऐसा वैसा भौतिक राशि जिसके पास परिमाण के साथ साथ दिशा भी हो, दिशा का भी ज्ञान हो, उसी को हम लोग कहते हैं वेक्टर क्वांटिटी, सदिश राशि। और जिसमें सिर्फ परिणाम हो, ठीक है, मैग्नीट्यूड हो, सिर्फ मैग्नीट्यूड की बात करता हो और उसमें दिशा ना हो, उसको हम लोग स्केलर क्वांटिटी कहते हैं, ठीक है। और वेक्टर क्वांटिटी का रिप्रेजेंट हम लोग क्रॉस से करते हैं और स्केलर क्वांटिटी का रिप्रेजेंट हम लोग डॉट से करते हैं। यहीं पे मैं एग्जांपल के बता दूं, एफ डॉट एस ये कौन सा क्वांटिटी है, तो आप आंख बंद करके कह दीजिएगा ये एक स्केलर क्वांटिटी है, और this is the formula of work, यानी वर्क का फार्मूला एफ डॉट एस, यानी वर्क कैसा क्वांटिटी, स्केलर क्वांटिटी, ठीक है। उम्मीद ये क्लियर हुआ। आइए अगला प्रश्न है इक्कीस number, on going from north pole to equator the value of angle of dip, यानी एंगल जब आप नॉर्थ पोल से किधर जाएंगे, इक्वेटर की तरफ, कहां से जाएंगे, यानी अब देख लीजिए ये डायरेक्शन आपका है, मान लीजिए ये हमारा पॉइंट है इक्वेटर, ये नॉर्थ से, तो मैं इधर से आप इधर आ रहे हैं तो एंगल ऑब्वियसली क्या हो रहा है, डिक्रीज कर रहा है। एक यहाँ से मान लीजिए इक्वेटर, ये हमारा इक्वेटर लाइन है, ये हमारा नॉर्थ वाला लाइन है, एंगल दोनों के बीच कितना है, 90 डिग्री। जैसे जैसे आप नॉर्थ से किधर सट रहे हैं, इक्वेटर की तरफ आ रहे हैं, ठीक है, तो ये हमारा एंगल क्या हो रहा है, जीरो की तरफ शिफ्ट कर रहा है, इसका मतलब एंगल डिक्रीज कर रहा है। तो आंसर क्या हो जाएगा, C number the correct answer. Decrease मतलब कमरा घट रहा है। 22 नंबर क्वेश्चन देखिए, 22 नंबर और शायद 23 नंबर, ये दोनों आप कमेंट करके बताइएगा, क्योंकि इससे पहले जो मैं सेट कराया हूँ सेट नंबर 7, क्योंकि सेट भी मुझे पता है कि कौन सा सेट आप तक पहुंच गया और किस सेट में मैंने क्या बताया है। तो ये 23 नंबर और 22 नंबर का आंसर उस 7 नंबर सेट से कंप्लीट हो जाएगा, ठीक है। इसका आंसर आप 22 का और 23 का जरूर करिएगा। 24 नंबर प्रश्न क्या करा, a charge moving with uniform velocity produces, ये भी क्वेश्चन आपका रिपीट हो गया, ठीक है। तो आंसर हमारा डी हो जाएगा। डी कौन सा, ऑल ऑफ दिस, ठीक है ना, तो इसको देख लीजिएगा। अब 25 नंबर प्रश्न आपका क्या कह रहा है, when magnetic moment of an oscillation magnet increases its time period will, तो इसका टाइम पीरियड क्या हो जाएगा, टाइम पीरियड जब ऑक्सीलेशन जब ऑक्सीलेट करेगा तो मैग्नेटिक मोमेंट में हमारा जो है टाइम पीरियड डिक्रीज करेगा। तो ये आपका 25 क्वेश्चंस कंप्लीट होता है। इसके आगे भी है नहीं है, बिल्कुल छोटा छोटा सेशन रख रहे हैं आपका और क्वेश्चंस कंप्लीट कराने का प्रयास कर रहे हैं। ज्ञान घर यूट्यूब चैनल से लगातार आप बने रहे, ठीक है। जो भी होगा बेहतर ही होगा और बेहतर कंसेप्ट देने का प्रयास किया जा रहा है। कंटेंट भी बेहतर, क्वेश्चंस भी बेहतर और एग्जाम भी आपका अच्छा जाएगा अगर आप लगातार वे में देख रहे हैं, ज्ञान घर को फॉलो कर रहे हैं। अगर आप व्यूअर पे चले जाएंगे तो पछतावा आपको होगा, ये बात हम आपसे बिल्कुल वादा दिला रहे हैं। एग्जाम के दिन बिल्कुल आपको पछतावा होगा और श्योर पछतावा होगा। जहां भीड़ के तरफ आप हैं उधर से प्रश्न टकराने की संभावनाएं बहुत कम है, बहुत कम है। अभी तक मैंने सर्वे किया, देखा, क्योंकि आप ही, जरूरी नहीं कि सिर्फ आप ही यूट्यूब यूट्यूब को देखते हैं, हम भी सबको टटोलते हैं, देखते हैं कि कौन क्या पढ़ा रहा है, नहीं पढ़ा रहा है। तो इस चीज़ की गारंटी जो है अनुभव मुझे भी है, इसलिए जो कंटेंट ज्ञान घर यूट्यूब चैनल से आपको मिल जाएगा वो अलग प्लेटफॉर्म से मिलने का उस तरह की संभावना नहीं है। अदर सब्जेक्ट की मैं बात करूँ तो मिल सकता पॉसिबिलिटीज़ है, लेकिन साइंस की मैं बात करूँ तो साइंस में जो है इतना डेप्थ शायद कोई जाए, शायद कोई जाए, ये हमसे बेहतर आप जान रहे हैं, ये आप एनालिसिस करके ज़रूर बता सकते हैं। इसलिए ज्ञान घर यूट्यूब चैनल से बने रहें। Thank you, thank you so much. जय हिंद साथियों।